हेलो एवरिवन मेरा नाम राजीव है और इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि कैसे आप गिटहब से किसी भी प्रोजेक्ट को अपने कंप्यूटर में क्लोन कर सकते हो राइट मतलब सपोज कोई अपना एक वेबसाइट बना के गिटहब पे रखा है तो इस पूरी की पूरी वेबसाइट को एक तरीके से आप डाउनलोड कर सकते हो गिटहब से और उसमें अपने हिसाब से चेंजेज कर सकते हो सो स्टार्ट करते हैं सो अगर आप GitHub से किसी भी web app को या website को clone करना चाहते हो अपने system में तो आपके पास दो चीजे होनी चाहिए सबसे पहला Git Git क्या है? Git एक version control है जिसका use हम करते है GitHub website से communicate करने के लिए So GitHub website अलग है और Git एक version control है जो आपके system में इंस्टाल होता है और जिसकी help से हम GitHub website से communicate कर सकते हैं मतलब वहाँ से code को हम clone कर सकते हैं, clone करके अपने computer में ला सकते हैं और अपने computer को code को push करके GitHub पे डाल सकते हैं और किसकी help से करेंगे ये करेंगे हम Git के help से तो सबसे पहले देखते हैं कि हमारे system में Git install है की नहीं और अगर नहीं है तो कैसे करेंगे तो अगर आप Ubuntu यूज करते हो तो terminal open कर लो और अगर आप window यूज करते हो तो power cell या फिर visual studio code का terminal open कर लो, right तो मैं यहाँ पर terminal open कर रहा हूँ अब terminal में हम search करेंगे, पहले आप search करके देख लोगे, git install तो नहीं है पहले से तो कैसे search करोगे, लिखोगे git then version, v-e-r-s-i-o-n enter करते हैं ओके, तो यहाँ पर अगर git version something like this लिख के आ गया, तो मतलब git already आपके computer में install है, और अगर नहीं है तो कैसे करोगे, तो उसके लिखोगे sudo apt install git, और फिर enter करोगे, install हो जाएगा अगर पूछेगा yes और row में तो y press करके enter कर देना install हो जाएगा, मैं enter नहीं करना हूँ क्योंकि मेरे में already git install है, राइट, so git install करने के बाद हम क्या करेंगे अगर visual studio code आप use करते हो तो उसको open कर लो, मैं यहाँ पे visual studio code को open कर लेता हूँ, new empty video यह हमारा visual studio code open हो गया, और visual studio code में आप terminal open कर लो, यहाँ terminal और new terminal, आप चाहो तो इस terminal से भी कर सकते थे यहाँ पे जिसे हमने git का version चेक किया था, आप इससे भी कर सकते हो, और चाहो तो जो visual studio code के अंदर terminal है, यह देखो नीचे terminal दिख रहा है, आप इससे भी कर सकते हो तो हमें काम करते हैं, हम terminal से करते हैं, main terminal से ओके, तो आब हमें क्या करना है, github से कोई भी website clone करना है, अपने computer में, तो कैसे करेंगे, मैं कोई भी एक website open कर लेता हूँ, github पे so मैं यहाँ पे यहाँ पे एक website है portfolio नाम से, एक इसी बंदे ने portfolio बनाया है, इसका नाम है सॉममेजीत 4419 user idea github का, तो मैं इस website को clone करने जा रहा हूँ यह देख रहा हूँ कि इसने अपने website का picture भी photo भी दे रखा है, कि website जो इसका portfolio है, computer पे ऐसा दिखेगा, और mobile पे कोछ इस तरीके का दिखेगा, तो इसको clone कैसे करेंगे हम, तो clone करने के लिए यहाँ पे देखो, green button code दिख रहा है इस पे क्लिक करो, और यहाँ पे तीन option है, HTTPS SSH और GitHub CLI तो जो सबसे पहला है HTTPS, उसका जो code है इसको copy कर लो इस पूरे code को copy कर लो तो इसको मैंने copy कर लिया, यहाँ साइड में click करोगे, copy हो जाएगा अब आते हैं, अपने हम terminal पे हम terminal में आगए अब कहां पे, आप जो website को copy कर रहे हो, clone कर रहे हो, तो clone करके computer में कहां रखोगे suppose अगर desktop पे रखना चाहते हो, तो पहले desktop पे हमें जाना होगा terminal से so हम लिखेंगे cd, c मतलब change, d मतलब directory folder को हम directory भी बोलता है और directory चेंज करके हमें कहां जाना है desktop, so enter, हम desktop पे आगए, right अब हम लिखेंगे clone करने के लिए git और git के बाद clone और उसके बाद जो हमने copy किया था उसको यहाँ paste कर देंगे कैसे paste करेंगे, right click करो और paste, यह हमारा paste हो गया अब enter करते हैं, so यह देखो यह हमारा clone होना install हो गया यहाँ पे आपको percentage so करेगा और यह hardly, I think कुछ seconds या एक minute, again यह पूरी तरीके से आपके internet speed पे depend करता है, maximum 1-2 minute लगना चाहिए, right, यह हमारा install हो गया, so project हमारा install हो गया हमारे computer में अब हम इस project को open कैसे करेंगे इस project को अगर suppose आपके पास visual studio code है, और अगर आप visual studio code means open करना चाहते हो इस project को, तो उसके लिखोगे code पहले हम desktop पे check कर लेते हैं कि हमारा project आया है की नहीं so मैं सारा minimize कर देता हूँ so यह हमारा desktop है, और portfolio देखो कोई folder दिख रहा है क्या desktop पे portfolio era, हमारा portfolio, यानि project आ गया है इसको open करोगे तो इसके अंदर बहुत सारे files दिखेंगे आपको, यह देखो इसके अंदर यह सारे files है, यह react project है अगर react पढ़ा होगा तो पता होगा, नहीं पढ़ा तो कोई issue नहीं है okay, so अब हम open करते हैं अपने terminal को, हमें इस portfolio folder को अपने VS code में open करना है तो अब हम desktop पे है हमारा portfolio folder, तो again हम लिखेंगे cd, c मतलब change, d मतलब directory और कहां जाना है हमें, portfolio में, again, enter, अब लिखेंगे हम code, code मतलब visual studio code और फिर dot, dot का मतलब हमने computer को बोल रहे हैं, कि भाई, पूरा का पूरा portfolio folder तुम visual studio code में open कर दो, enter करता है code के बाद space होगा, फिर dot होगा, ध्यान रखना, अब यह देखो, यह हमारे visual studio code में, यह पूरा हमारा portfolio folder open हो गया इसके अंदर जितने files हैं, उनके अंदर जितने folder files हैं, सारे के सारे open हो गया, इसमें सब किसी को आप देखना चाहते हो, तो ऐसे click करो, यह पूरा code आपको यहाँ पर दिख जाएगा, ठीक, ओके, तो इस website को हम कैसे run करेंगे, तो basically एक react project है, ठीक है, और react project में क्या होता है, कि मैं पहले terminal यहाँ पर open कर लेता हूँ, react project को अगर आपने github से clone किया है, तो पहले आपको node modules को install करना होगा, node modules क्या है, अब इस website में, react में जितना हमने code लिखा है, उसका जो framework है, ठीक है, उसके लिए supported libraries होती है, module होते है, उसकी size बहुत बड़ी होती है, तो कोई भी लिखेगा, वो उसको हटा देता है, उसको github पे push नहीं करता है, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा जगह भी लेगा github पे, और बहुत time भी लगेगा, उसको github पे push करने में, तो कोई भी node modules file को हटा देता है, बट हम उसको अराम से install कर सकते हैं, खुद से, तो node modules file को install करने के लिखेंगे npm and then just install, अब हमारा npm जो है, अगर मैं जो बता रहा हूँ, आपको तब ही समझ में आ रहा होगा, और react थोड़ा भी जानते हो तो, और react JavaScript नहीं जानते हो, तो कोई बात नी, यह process छोड़ दो, अभी जो website open होगी, और put देखना है, right, so npm क्या करेगा, यह package.json में जाके देखेगा, कौन-कौन से modules install हैं इस project में, और उस सारे modules के जितने supported libraries हैं, सबको एक जगा, एक folder के अंदर, node module नाम के folder के अंदर install कर देगा, तो जब को click कर enter करते हैं, npm install, अब इसमें hardly 1 minute, 2 minute, या 3, 4 minute भी लग सकता है, depend करता है कि size क्या है node module का, हमारे package.json में कितन modules हैं, जिनके लिए libraries install करनी हैं, तो इस पे depend करता है, so अब देख सकते हो कि हमारा node module install हो गया है, अब यहाँ side में, देखो, node module नाम का folder दिख रहा है, node module नाम का folder आ गया, और इसको open करोगे, तो देखो, इसके अंदर कितने सारे folders हैं, और हर folder के अंदर बहुत सारे files होंगे, तो यह सारे supported libraries होते हैं, अब इतना heavy होता है कि कोई भी जो अपने website को, अपने code को github पे push करता है, तो इस node module folder को हटा देता है, इसलिए जब हम clone करते हैं किसी भी project को, अगर हो react का project है, या फिर node का project है, तो हमें node modules को वापस npm install से install करना होता है, तो अब हम project को run करते हैं, औ अगर इसको run करना है, तो हम लिखेंगे, एक clear मैंने इसलिए लिखा कि यह पूरा data यहाँ का हट जाए, हम लिखेंगे npm, and then npm के बाद install, npm install, और अब पूरा project website थोए देर में browser में, एक से दो minute again इसमें लगता है, कभी-कभी इसमें थोड़ा ज्यादा time भी लग जाता है, तो अभी, एक website में पूरा project हमारा open हो जाए, ओके, sorry, यह मैंने गलती कर दिया, मैंने again npm install लिख दिया, हमें website को start करना है, sorry, तो हम लिखेंगे npm start, npm start, जिससे website हमारा project start हो जाए, right, सो हमारा project open हो रहा है, starting the development server और यह साइध open हो गया, हाँ, open हो चुका है, हम ब्राउजर को करते हैं, यह देखो, यह हमारा project open हो चुका है, सो यह कितना अच्छा portfolio है, अगर यही portfolio आपका इम बर्माने जाओगे, तो साइध आपको हो सकता है 20 to 30 के pay करना पड़े, या फिर आपको developers हो, तो create कर सकते हो, बटे देखो, अब अगर आपको थोड़ा सा प्रियक्ट सीख दो, 10 दिन का आप रियक्ट सीखने में time दे दो, तो इस portfolio में change करके इसको आप अपना बना सकते हो, और online host कर सकते हो, so thank you for watching this video, I hope कि वीडियो से आपको कुछ ना कुछ help मिला होगा, अगर वीडियो सही लगा, तो चैनल को subscribe करो, वीडियो को like करो, इन अपने friends के साथ share करो, और इसके अलावा जो हमारा project था portfolio, उसका link description में है जो हमारा बाकी चीजे मैंने जो git बताया है, जहां से git install करना था, वो भी link में मैंने दिया है, बाकी सारे details description में दिया हुए है, so thank you